Hello bull trackers, welcome to another episode of market charcha. दोस्तों आज का वीडियो मैं थोड़ा छोटा रखने वाला हूं और इसमें हम एक खास चीज़ के बारे में बात करेंगे कि अभी जो हमने रैली देखी अप्रैल के स्टार्ट से, जो हमने एक शार्प रैली मार्केट में देखी, आपको पता है वो रैली क्यों हुई। वो रैली सिर्फ इसलिए हुई क्योंकि एफ I eyes ने काफ़ी जो है अच्छी बाइंग उस ड्यूरिंग that duration किया और करीब सेवन थाउजेंड करोड़ की उन्होंने बाइंग की। और ये जानना ज़रूरी है कि इस पीरियड में उन्होंने किन सेक्टर्स में ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया। तो अगर हम देखें उस डेटा को तो उसमें हमें क्या दिखता है, तो सबसे ज़्यादा उन्होंने जो बाइंग की है वो फाइनेंशियल सर्विसेज सेक्टर में की है। और ये थोड़ा चौंकाने वाला था क्योंकि अगर आप देखिए तो उससे पहले अगर जो मैंने एक वीडियो में आपके साथ शेयर भी किया था कि जो लास्ट ईयर में जो उनकी जो अच्छी खासी सेलिंग उन्होंने फाइनेंशियल सेक्टर में की थी, तो इतनी ज़्यादा सेलिंग के बाद अब दोबारा से उन्होंने फाइनेंशियल सेक्टर में जो है बाइंग की है। और ये बाइंग कोई ज़रूरी नहीं है कि ये लॉन्ग टर्म की ही बाइंग हो, हो सकता है ये शॉर्ट टर्म की बाइंग हो, क्योंकि लास्ट ईयर में उन्होंने काफ़ी ज़्यादा फाइनेंशियल सेक्टर में सेलिंग की थी। और उसका डेटा भी मैं आपके साथ थोड़ी देर में शेयर करने वाला हूं कि लास्ट ईयर में उन्होंने किन किन सेक्टर्स में बाइंग या सेलिंग की थी। तो फाइनेंशियल सर्विसेज में उन्होंने करीब चार हज़ार चार सौ दस करोड़ की बाइंग की है। ऑटो में भी उन्होंने अच्छी खासी बाइंग की है, करीब बारह सौ उनसठ करोड़ की उन्होंने बाइंग की है। I T में ये भी एक सरप्राइज है क्योंकि I T में भी उन्होंने काफ़ी ज़्यादा सेलिंग की थी और उसमें भी उन्होंने करीब थाउजेंड करोड़ की बाइंग की है। बहुत ज़्यादा तो नहीं है लेकिन बाइंग की है। मेटल्स और माइनिंग में भी उन्होंने करीब छह सौ पचहत्तर करोड़ की बाइंग की है। तो मोटा मोटा अगर आप देखिए तो सबसे ज़्यादा फाइनेंशियल सर्विसेज में बाइंग की है चार हज़ार चार सौ दस करोड़ की, और उसके बाद ऑटो आता है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी I T आता है, हजार हजार करोड़ की इसमें बाइंग की है। तो अब ये बाइंग लॉन्ग टर्म की है या शॉर्ट टर्म की है फाइनेंशियल सर्विसेज में, वो अभी हमें आगे देखना पड़ेगा क्या वापस से इनकी फॉलोअप बाइंग भी आती है कि नहीं। क्योंकि अगर आप देखिए, अगर अप्रैल दो वीक का अगर आप डेटा देखिए तो nifty banknifty दोनों करीब ढाई से तीन परसेंट अप रहे, लेकिन उसके बाद हमें एफ I Is की सेल फिगर भी आने लगी। तो अगर इसमें एक फॉलो अप बाइंग हमें उनकी द्वारा एफ I Is के द्वारा हमें फाइनेंशियल सेक्टर में दिखती है तो ये एक साइन होगा कि हो सकता है कि अब उन्हें लग रहा हो, उन्हें ऐसी खबरें मिली हो यू एस मार्केट से और इंडियन मार्केट से कि रेट कट्स हो सकते हैं। अगर हम ड्यूरिंग this period April जो फर्स्ट टू वीक्स की बात करें उसमें उन्होंने सेलिंग किस सेक्टर में की है, तो सेलिंग बहुत ज़्यादा नहीं है। नेट वो करीब सात हज़ार करोड़ की उन्होंने बाइंग की थी। तो सेलिंग की बात करें तो ऑयल एंड गैस में करीब पाँच सौ चौंसठ करोड़ की उन्होंने सेलिंग की है और ये सबसे ज़्यादा है। और रियल्टी में करीब दो सौ अठहत्तर करोड़ की उन्होंने सेलिंग की है। बाकी में कुछ खास नहीं है, करीब पचास साठ करोड़ इस टाइप की उन्होंने सेलिंग की है। तो मोटा मोटा अगर आप देखें तो फाइनेंशियल सर्विसेज एंड ऑटो उनके टॉप बाय सेक्टर्स थे और ऑयल एंड गैस और रियल्टी उनका टॉप टू सेलिंग का सेक्टर था। तो अगर हम पिछले साल यानी कि मार्च थर्टी फर्स्ट तक का अगर हम डेटा देखें तो उसमें उनके जो टॉप सेलिंग सेक्टर कौन थे कौन से थे तो सबसे ज़्यादा उन्होंने I T sector में सेलिंग की थी करीब अड़तालीस हज़ार करोड़ की। और इसके बाद अगर आप देखिए तो बैंकिंग और फाइनेंस जिसमें करीब छब्बीस हज़ार करोड़ की उन्होंने सेलिंग की थी और ऑयल एंड गैस में उन्होंने करीब तैंतीस हज़ार करोड़ की सेलिंग की थी। तो क्लियरली आप देख सकते हैं कि I T में उनका जो टॉप सेक्टर था सेलिंग का पिछले साल, अब उसमें वो माइनर बाइंग होती हुई हमें दिख रही है। और अगर आप बैंकिंग और फाइनेंस में भी देखिए तो उसमें भी उन्होंने करीब छब्बीस हज़ार करोड़ की सेलिंग की थी और उसमें भी अब पिछले अप्रैल के फर्स्ट टू वीक्स में हमें बाइंग होती हुई दिखी है। तो अगर दोस्तों हम अगर इसे मार्च थर्टी फर्स्ट यानी कि पिछले साल का अगर आप डेटा देखें तो वहां पर एफ I S की किन सेक्टर्स में सबसे ज़्यादा सेलिंग थी, तो उसमें जो नंबर वन पे आता था वो है I T, करीब अड़तालीस हज़ार करोड़ की उन्होंने सेलिंग की थी। बैंकिंग और फाइनेंस में करीब छब्बीस हज़ार करोड़ की उन्होंने सेलिंग की थी और ऑयल एंड गैस में उन्होंने करीब तैंतीस हज़ार एक सौ पचास करोड़ की सेलिंग की थी। तो क्लियरली अब हमें वो ट्रेंड अगर हम फर्स्ट टू वीक्स का डेटा देखें तो वहां पे रिवर्स होता हुआ दिख रहा है, क्योंकि I T में भी उन्होंने बहुत हल्की सी बाइंग की है करीब हजार करोड़ की और जो फाइनेंस सेक्टर में भी की है। तो जैसे कि मैंने बताया कि अभी हमें देखना है कि ये ट्रेंड रिवर्स होता है कि नहीं किया, क्या इसमें फॉलो बाइंग आती है कि नहीं आती है, क्योंकि अब जैसा कि मैंने बताया कि अब वो वापस से सेलिंग करना जो है इस हफ्ते से उन्होंने शुरू कर दिया है। अगर हम पिछले साल का बाइंग की फिगर्स देखें तो वहां पर हमें क्या देखने को मिलता है, तो वहां पे हमें देखने को मिलता है कि हेल्थ केयर उनका टॉप बाइंग पिक था, सोलह हज़ार एक सौ करोड़ का। एफ एम सी जी में उन्होंने अच्छी खासी बाइंग की थी, लगभग सिमिलर सोलह हज़ार करोड़ की। कैपिटल गुड्स में करीब पंद्रह हज़ार छह सौ करोड़ की की थी और ऑटो में भी की थी दस हज़ार आठ सौ करोड़ की। तो आप देख सकते हैं कि ऑटो ही सिर्फ एकमात्र ऐसा सेक्टर है जिसमें उन्होंने पिछले साल भी बाइंग की और उसके बाद नए साल में भी उन्होंने बाइंग शुरू कर रही है। तो सात हज़ार करोड़ की उन्होंने बाइंग कर दी है इस साल में। अब जो है सेलिंग करना उन्होंने शुरू कर दिया है। दोस्तों याद रखिए कि मई का जो महीना होता है अगर आप देखिए तो वहां पर अक्सर, मैं ऐसा नहीं कहूंगा कि हर मई में जो है स्ट्रॉन्ग सेलिंग होती है, स्ट्रांगली मार्केट्स गिरते हैं, लेकिन कई मई के महीने में हमने ये पैटर्न देखा है कि वहां पर सेलिंग भी होती है। कम से कम साठ परसेंट टाइम्स में तो हमें ऐसा देखने को मिलता है।
तो क्या इस बाइंग के बाद मार्केट को ऊपर चढ़ाकर वापस से सेलिंग होगी? ये डेटा हमें थोड़ा इंटरेस्टिंग होगा देखना। तो ये महीना अब ऑलमोस्ट ख़त्म होने वाला है, ये एक्सपायरी जो है ख़त्म होने वाली है और जब फ्रेश सीरीज शुरू होती है वहाँ पर डेटा आता है और वहाँ पे उसके बाद एफ I S की फिगर आती है, तो उससे हमें जो है अंदाज़ा लगेगा। ध्यान रखिए दोस्तों कि एफ I Is जो है जब जब सेलिंग करते हैं मार्केट गिरता है और एफ I Is जब जब बाइंग करते हैं मार्केट चढ़ता है। और म्यूचुअल फंड्स जो है इंट्राडे में तो मार्केट को चढ़ा लेते हैं, लेकिन वो बहुत ज़्यादा अगर आप देखिए तो मार्केट को नहीं चढ़ा पाते हैं। आज का मार्केट अगर आप देखिए तो आज मार्केट में हमें शार्प रैली देखने को मिली और वो रैली अभी डेटा आया है और उसमें देखने को यही मिल रहा है कि वो म्यूचुअल फंड्स की बाइंग की वजह से हुई। एफ I I आज भी सेलर रहे हैं। तो अब देखते हैं कि आने वाले आगे दिनों में क्या होता है और इससे रिलेटेड जो भी अपडेट मिलता है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। अब आइए दोस्तों जरा मार्केट के बारे में क्विकली बात कर लेते हैं। तो दोस्तों कल के वीडियो में, जो पिछले वीडियो में मैंने आपके साथ शेयर किया था कि मार्केट के ऊपर जाने के भी चांसेस हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि मार्केट वहां से नीचे आएगा। मैंने आपके साथ शेयर किया था कि मार्केट यहां से ऊपर जाकर भी नीचे आ सकता है और यहां से डायरेक्टली भी नीचे आ सकता है। इन केस अगर ये ऊपर जाता है तो सौ डेढ़ सौ पॉइंट की रैली हो सकती है, ये भी मैंने आपके साथ शेयर किया था। और मैंने ये भी कहा था कि अगर ऐसी रैली होती है और आपने हेजिंग के साथ अपनी पोजीशंस को नहीं रखा है तो आपको पोजीशंस को कट कर लेना चाहिए था। और जो मैंने लेवल आपके साथ शेयर किया था seventeen thousand six thirty nine, तो मैंने ये शेयर किया था कि ये लेवल जैसे ही ऊपर की तरफ तोड़ता है तो हमें अपनी अनहेज्ड पोजीशन को जो है पार कर लेना था। साथ में मैंने ये भी कहा कि अगर रैली होती है तो ये सस्टेन नहीं होनी चाहिए। तो आज तो अच्छी खासी रैली हुई, मार्केट सस्टेन भी हुआ थ्रू आउट the day, और अब देखना है कि इसके बाद क्या होता है। अब कल का डेटा जैसे ही आता है फिर मैं आपके साथ डिटेल में एनालिसिस शेयर करूंगा। वहीं banknifty में भी मैंने आपके साथ कहा था कि banknifty बहुत ज़्यादा अनप्रेडिक्टेबल है और इसमें शार्प राइज भी हमें देखने को मिल सकता है। और इसका जो मैंने लेवल आपको दिया था कि forty two thousand three fifty seven का। अब यहां से हमें क्या करना चाहिए, देखिए दोस्तों मैंने आपके साथ शेयर किया था कि अनहेज्ड पोजीशन है, मार्केट में रैली आती है तो पोजीशन को कट कर लीजिए, वेट मत कर लीजिए करिए मिरेकल का, क्योंकि जब इस तरीके की रैली आती है तो एक फॉलोअप बाइंग भी नेक्स्ट डे आ सकती है, तो अपने लॉसेस को क्यों बढ़ाना है, तो पोजीशन को कट कर लेना चाहिए। अगर हम हेज्ड पोजीशन बनाए हुए हैं तो ऑफ कोर्स हम कुछ और दिन भी वॉच कर सकते हैं, क्योंकि हमारे लॉसेस जो हैं कैलकुलेटेड हैं, लिमिटेड हैं। तो अगर मैं हेज पोजीशन बना के बैठा हूं तो मैं कुछ और एक दो दिन मार्केट को ऑब्जर्व कर सकता हूं कि वहां से रिवर्सल आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो टू समराइज, अगर मैं हेज्ड पोजीशन के साथ बैठा हूं तो मैं पोजीशंस को कैरी करूंगा और कुछ दिन तक वेट एंड वॉच मोड में रहूंगा। अगर मैं अनहेज्ड पोजीशन में हूं तो अब तक मेरी पोजीशन कट हो जानी चाहिए और कल अगर फ्रेश रैली आती है और आपने पोजीशन आज नहीं काटी है तो कल हमें काटने का सोचना चाहिए। तो दोस्तों इसी के साथ इस वीडियो को मैं यहाँ पे ख़त्म कर रहा हूँ। Thank you very much for time and thank you for watching.